हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी नेक की डिज़ाइन का ट्यूटोरियल। आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस डिज़ाइन के लिए हमें नेक की विड्थ यहाँ पर तीन इंच पे मार्क करना है और नेक लेंथ छः इंच पे मार्क करेंगे। फिर इसका बॉक्स बनाएँगे। इसके बाद में ये जो हमने पेपर कैनवास लिया है, इसकी पूरी लंबाई हमने पंद्रह इंच की रखी है। ये हमारी जो नेक की डिज़ाइन रहेगी, ये पंद्रह इंच तक पूरी रहेगी। और यहाँ से हमें ऊपर पहले ये नेक का शेप देना है। फिर इस नेक लाइन के आगे आगे हमें 1.25 इंच का मार्क करना है। और ये इक्वल जो हमारी नेक लाइन की ये लाइन है, इसके आगे आगे 1.25 इंच का मार्क करना है ताकि इक्वल आए हमारा। फिर यहाँ फोल्डेड भाग से हम लगभग पौना इंच पर मार्क करेंगे। फोल्डेड भाग से एक क्वार्टर इंच का मार्क करके और नीचे का जो हिस्सा है यहाँ हल्की सी गोलाई देनी है। और इस तरह से ये हमारी नेक लाइन को हमें कट करना है। सेंटर से इसे अलग नहीं करना है। इस तरह से फिर इस नेक लाइन को हमने फैब्रिक पे पेस्ट किया है और इस हिस्से पे हमें तीन कट देने हैं। तीन कट इसलिए देंगे तब ताकि ये जो हिस्सा है इसको इस तरह से टर्न करके इसके ऊपर सिलाई लेनी है। और सिलाई लेंगे तो ये कट के कारण ये इजीली यहाँ पर टर्न हो जाएगा और यहाँ किनारे किनारे पे हमें ये सिलाई लेनी है। ये सिलाई होने के बाद इसको सेंटर में एक नोच देंगे और हमारी कुर्ती का हमें रॉन्ग साइड लेना है। रॉन्ग साइड में इस नेक के पीस को हम प्लेस करेंगे सेंटर से सेंटर मिला के। और यहाँ ऊपर का जो हिस्सा है ये नेक लाइन, यहाँ कैनवास के पास पास में हम ये सिलाई देंगे। ये सिलाई हो जाने के बाद एक्स्ट्रा कपड़ा हमें कट कर देना है और यहाँ पर कुछ कट्स देंगे। यहाँ सेंटर में पूरा कट देना है और फिर इस पट्टी को हम राइट साइड में टर्न करेंगे। ये पट्टी हमारी राइट साइड में शो होगी, इसलिए हमने यहाँ पर मेज़र करके कैनवास को कट किया है। फिर यहाँ पर एक टॉप की स्टिच।
स्टिच देंगे ताकि ये यहाँ पर सेट हो जाए। फिर नेक का ये दूसरा हिस्सा हमें यहाँ पर इसके नीचे इस लेस को दबाना है और इसके ऊपर ऊपर सिलाई लेनी है। ये लेस हमारी फ्लेक्सिबल है, जिस शेप में आप इसे मोड़ेंगे ये उस उसके अकॉर्डिंग मुड़ जाएगी। इस तरह की कोई आपको लेस लेनी है और इसके नीचे लगानी है। आप कोई भी यहाँ पर लेसेस ले सकते हैं, गोटा की हो या कुछ अलग, अपनी कुर्ती के कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग कोई भी लेस ले सकते हैं। इस तरह से ये पूरे हिस्से में लेस को दबाते हुए यहाँ हम सिलाई लेंगे तो ये हमारा नेक का पीस यहाँ पर अच्छे से अटैच हो जाएगा। इस तरह से ये हमारी पूरी सिलाई होने के बाद ये नेक नेक का पीस यहाँ पर अटैच हो गया है और यहाँ सेंटर में हमने कुछ बटन अटैच किए हैं और ये हमारी सिंपल सी डिज़ाइन बन के रेडी है। प्रिंटेड कुर्ती पे ये डिज़ाइन बहुत अच्छी लगती है और इसका लुक बहुत अच्छा आता है पहनने के बाद भी और इसे बनाना भी बहुत आसान है। Thank you so much for watching. Bye bye.